हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। For some constants a and b, यहाँ पे पहले ही मेंशन कर दिया ए और बी क्या है हमारे कांस्टेंट है। Find the derivative of these functions. हमें कुछ फंक्शन दे रखे हैं, उनके डेरिवेटिव हमने फाइंड आउट करने हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर हमारा जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, वो किसके इक्वल है, x minus a into x minus b. अब इसका डिफरेंशिएशन कैसे करें भाई, डेरिवेटिव कैसे निकालें? इसका डेरिवेटिव निकालने के दो मेथड है हमारे पास। फर्स्ट मेथड क्या है, या तो इनके ऊपर प्रोडक्ट रूल लगा दो, इंट्रोडक्शन के अंदर समझाया हुआ है मैंने, क्वेश्चन करके भी दिखा दूंगा, आगे क्वेश्चन आएंगे वहां से आपको प्रोडक्ट रूल भी समझा दूंगा मैं। दूसरा है इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन कर लो। कैसे, f of x equal to क्या हो जाएगा, एक्स की एक्स से मल्टीप्लाई की एक्स स्क्वायर, एक्स की बी से मल्टीप्लाई की माइनस का बी एक्स, माइनस ए की एक्स से की तो माइनस का ए एक्स, माइनस ए की माइनस बी से की प्लस का ए बी। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट एफ एक्स लिखो, क्या आएगा, थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे क्या है एक्स स्क्वायर, नेक्स्ट यहां से दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, माइनस का एक्स कॉमन आ रहा है, क्योंकि माइनस एक्स इसमें भी माइनस एक्स इसमें भी, अंदर क्या बच जाएगा a plus b, b plus a लिख दो, ए प्लस बी लिख दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कैसे भी लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। कहीं घबराने लग जाओ सर बी प्लस ए आना चाहिए था, आपने तो ए प्लस बी लिख दिया, और साथ में क्या है हमारा प्लस में ए बी। क्लियर। अब डिफ्रेंसिएशन करो, ध्यान से देखो, एफ एक्स है एफ डैश एक्स, डिफ्रेंसिएशन का फॉर्मूला क्या होता है हमारा, जो थ्योरम होती है उसको मैं कहाँ लिखूँ कहाँ लिखूँ, यहाँ साइड में लिख देता हूँ। एक्स की पावर एन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, एन एक्स की पावर एन माइनस वन, ये होता है हमारा थ्योरम। इसका हम क्या करेंगे यहाँ पे यूटिलाइजेशन करेंगे बस, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या आ जाएगा, पावर आगे टू एक्स की पावर क्या हो जाएगा वन, ठीक है। नेक्स्ट माइनस का साइन, ए प्लस बी को रखो एज it is. यहाँ पे एक्स, एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है हमारा वन, आपको पता है ना एक्स की पावर क्या होती है वन होती है, एक्स की, एक्स का मतलब एक्स की पावर वन, वन को आगे लेके आए वन एक्स की पावर वन माइनस वन, तो यही तो होगा वन इंटू एक्स की पावर जीरो, एक्स की पावर जीरो वन इंटू वन क्या आ गया वन, तो यहाँ पे वन हो गया, प्लस में ए बी है, इसके साथ तो एक्स की टर्म नहीं है, तो ये हो गया हमारा कांस्टेंट, तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो। तो हमारे पास जो एफ डैश एक्स आ गया वो कितना आ गया हमारे यहाँ पे, वो आ गया two x, two x minus a minus b. इस तरीके से हम इसको क्या कर देंगे, राइट डाउन। क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है इसका, सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट जो हमें दे रखा है वो क्या है, a x square plus b का होल स्क्वायर। इसको कैसे करें, सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको एफ एक्स मान लेना है, f x equal to a x square plus b का होल स्क्वायर।
अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, a plus B का होल स्क्वायर लगा सकते हैं। ये हमारी सारी की सारी टर्म को क्या मान लेते हैं हम, a, ये हमारी क्या है b, a plus B का होल स्क्वायर लगा दो भाई। क्या होता है f x equal to A square plus B square plus two A B, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो ए एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, फिर सेकेंड टर्म का स्क्वायर तो मतलब बी स्क्वायर, प्लस में क्या होता है two A x square B. तो एफ एक्स जो बन गया हमारा फंक्शन वो क्या बन गया, ए का स्क्वायर करेंगे ए स्क्वायर, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे एक्स की पावर फोर, प्लस में बी का स्क्वायर किया बी स्क्वायर, यहाँ पे two A B x square आ गया फंक्शन। क्लियर है। अब इसका एफ डैश एक्स निकाल लो। एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा हमारा, ए स्क्वायर को रखो एज it is, x की पावर फोर है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा इंटू में फोर इंटू एक्स की पावर थ्री, पावर आगे और उस पावर में से एक सब्ट्रैक्ट कर देंगे, प्लस में बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर यहाँ पे क्या है कांस्टेंट, क्योंकि एक्स की टर्म कोई नहीं है इसके साथ, तो इसका क्या हो जाएगा जीरो, प्लस में two A B as it is into में एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू आगे और एक्स की पावर एक डिक्रीज हो जाएगी, टू में से वन गया तो वन। तो एफ डैश एक्स जो आ गया मेरा वो क्या आ गया यहाँ पे four x cube into A square, ये जीरो है, प्लस में टू टू जा four A B x. Clear, ये आ गया मेरा आंसर। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करके भी लिख सकते हैं, जैसे फोर भी कॉमन आ रहा है यहाँ से, ए भी कॉमन आ रहा है, एक्स भी कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बच गया यहाँ से एक्स स्क्वायर ए प्लस में यहाँ से फोर ए एक्स बाहर जा चुका तो प्लस में बी, ऐसे भी लिख सकते हैं। दोनों क्या है हमारे पॉसिबल आंसर्स। क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर सेकंड भी इसका। नेक्स्ट देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट के अंदर हमें दे रखा है फंक्शन जो है x माइनस ए अपॉन में x माइनस बी। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसको एफ एक्स इक्वल टू मान लेते हैं x माइनस ए अपॉन में x माइनस बी, मान लिया भाई। अब क्या करें, x माइनस ए को तो x माइनस बी से हम डिवाइड भी नहीं कर सकते सर, मल्टीप्लाई होती तो कम से कम मल्टीप्लाई करके डिफ्रेंसिएशन कर लेते। अब क्या किया जाए, अब भाई डिफ्रेंसिएशन के ना मैंने कुछ फॉर्मूले बता रखे हैं इंट्रोडक्शन में, वो अगर नहीं देखे हैं ना तो आपको कंफ्यूजन हो रही होगी क्या करें। अदरवाइज सिंपल सी बात है, अगर हमारे पास एफ डैश फाइंड आउट करना है किसी फंक्शन का और हमारा जो फंक्शन दे रखा है वो you by we की फॉर्म में दे रखा है, किस फॉर्म में दे रखा है u by v. U by v का मतलब ऊपर भी एक फंक्शन नीचे भी एक फंक्शन, तो डिफरेंशिएशन कैसे निकलता है, हमारा फॉर्मूला होता है एफ डैश एक्स का, जो डिनोमिनेटर में है उसका स्क्वायर we square, फिर ये जो v है इसको रखो एज इट इज, मतलब कुछ नहीं छेड़छाड़ करनी इसके साथ, यहीं पे रखो। डिफरेंशिएशन करना है d by d x of u, फिर माइनस का साइन, अब u के साथ डिफरेंशिएशन किया था, अब u को एज इट इज रखो, अब डिफरेंशिएशन कर दो v का, ये फॉर्मूला होता है। तो ये हमारा क्या है, u, ये है हमारा v। ये अपनी सहूलियत के लिए, इजी वे के लिए आप लिख सकते हो। इस फॉर्मूले को यहाँ पे यूटिलाइज कर लेंगे। F डैश एक्स जो आएगा वो क्या आएगा, ध्यान से देखो, जो भी नीचे हो उसका क्या करते हैं, स्क्वायर। तो x माइनस बी का कर लो स्क्वायर, x माइनस बी का स्क्वायर कर दिया सर। फिर क्या करना है, जो v है हमारा, v कौन सा है, ये, इसको रखना है as it is. As it is मतलब x माइनस बी, इसको रख दिया एज इट इज। क्लियर है। दूसरा डिफरेंशिएशन किसका करना है हमें, ऊपर वाले का, तो इसको लिख देंगे d by d x of x minus a, फिर माइनस का साइन, u क्या है हमारा ऊपर वाला फंक्शन, इसको रखा है as it is, x minus a रख लिया। डिफरेंशिएशन किसका हो जाएगा, d by d x of नीचे वाले का x minus b. Value put की है बस इस फॉर्मूले के अंदर, और कुछ भी नहीं किया है हमने। अब देखो डिफरेंशिएशन कैसे आएगा, f dash x equal to x minus b as it is है हमारा, यहां पे डिफरेंशिएशन करो, x का डिफरेंशिएशन करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा वन, और a का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा जीरो। देखो ध्यान से, x माइनस ए का अगर मैं डिफरेंशिएशन करूं d बाई डी एक्स, तो इसको मैं अलग अलग करके भी तो लिख सकता हूं, d by d x of x और माइनस में d by d x of a. तो देखो x का अगर डिफरेंशिएशन करेंगे, मैंने कई बार बता लिया, x का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा with respect to x one, ये कांस्टेंट है, इसके साथ x की कोई टर्म नहीं है, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा जीरो। तो वन माइनस जीरो क्या हो गया वन, तो इसका वन आ गया, वन की इससे मल्टीप्लाई करेंगे x माइनस बी, यहाँ पे माइनस का sign into x minus a, x का डिफरेंशिएशन वन, बी का जीरो, तो यहाँ पे भी वन आ जाएगा। अपॉन में क्या आ गया x माइनस बी का होल स्क्वायर। क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एफ डैश एक्स देखो बच्चों क्या आया यहाँ पे, इसको ओपन करो, x minus b minus x plus a upon में x माइनस बी का होल स्क्वायर, तो क्या आ गया x से x कैंसिल, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे इसको a माइनस बी अपॉन में x माइनस बी का होल स्क्वायर। तो this is the answer. Clear हो गया होगा क्वेश्चन, कोई भी दिक्कत नहीं है। कोई डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं, अदरवाइज थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिए डिफरेंशिएशन की, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पे ध्यान दीजिए, बस कंसेप्ट अपने आप क्लियर हो जाएगा, थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और Nexa Classes को जरूर शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support for Nexa classes. Thanks.